एक बार फिर इसी उम्मित के साथ के Fitri India स्वाग थे दोस्तों Fit India News चैनल पे दोस्तों आज जो टोपिक्स के बारे में डिसकस करने वाला हूँ वो बहुत ही इंफरमेटिव होने वाला है आज के इस वीडियो में मैं आपको बातने वाला हूँ जिनसे आप अपने लिए सही जीम टेनर या कोच का पता लगा सकते हैं दोस्तों एक चीज़ का आप लोग जरूर धन में रखिए हर बड़े बड़ी बनने वाले बंदा जरूरी नहीं है कि वो अच्छा टेनर हो आप नहीं जानते किस तरीके से वो अपना बड़ी बनाया है कापी सारे लोग श्टेरट के सारे बड़ी बना लेते हैं लेकिन नौलेज के ममले में वो बिल्कुल जीरो होता है तो आप इस बात को जरूर धन में रखिए वो आपको उनी रास्ते पे ले जाएंगे जिनसे वो अपने बड़ी बनाया है दोस्तों इस बात को आप अपनी दिमाग पर जरूर घुसा ले कि आपके कोच जरूर पड़ा लिखा होना चाहिए एडुकेटेड होना चाहिए बोडी के साइंस के बारे में उसे नौलेज होना चाहिए निव निव रिसर्च के बारे में भी उसको जानकरी रखना चाहिए उसे knowledge होना चाहिए कि किस type के body को कौन सी exercise pattern follow करवाना चाहिए और कौन सी diet लेना चाहिए दोस्तो beginners के लिए अलग exercise pattern है intermediate के लिए भी अलग सा pattern है काफी सारे so-called gym tenor मैंने देखा है लोगों को ये कहते है कि steroid के बीना body नहीं बन सकता दोस्तो body का एक limit होता है एक limit तक आप body बना सकते है fitness के जो body आप बनाना चाहते है वो बीना steroid के भी बन सकता है अगर आपका coach आपको steroid लेने की सला दे रहा है तो फिर आप समझ जाना कि वो सीब अपने पैसा चाप रहा है किसी भी gym में अगर आप जाते है और देखते हैं कि मोटे लोग अलग-अलग तरीके से crunches लगा रहा है तो आप समझ जाना कि वो coach जो ये training कर वा रहा है वो मूरक है या उसको कुछ भी knowledge नहीं है दोस्तो मोटे लोगों का crunches लगने से कोई फाइदा नहीं होगा उसका एक इंज भी पेट नहीं कमेगा crunches उनलोगों के लिए effective है जिनका body fat percentage कम होता है या वो abs बनाने के नजदीक है अगर आप देखते हैं किसी gym में मोटे लोगों को circuit training, high knees, hanging leg raise, mountain climbing, prank या इस तरीके से exercise या cardio exercise करवा रहा है है तो समझ जाना ये coach सही है और fitness के बारे में जानता है अगर कोई टेनर आपको बोले what's fats आपको घटाने में वो help करेंगे मतलब आपका सिर्फ पेट के fats वो easy तरीके से घटा देंगे और आपको इस कम के लिए crunches या पेट का exercise करना चाहिए तो आपका पेट का fats घट जाएंगे तो दोस्तों ये coach भी कुछ भी नहीं जानता क्योंकि body fats जब घटा है ना पूरे body से घटा है मतलब अगर आपके arms में fat है face, legs या chest में fat है और पूरा body में fat जाना जाना भी है वो सब fats घट जाएंगे किसी भी एक जगा से fats नहीं घटता इस चीज़ को आप जरूर ध्यान में रखिए कोई भी टेनर आपको अगर ये कह रहा है आपके sides का fats मैं घटा दूंगा या तो वो खुद बेवकूब है या आपको बेवकूब बना रहा है या उसको कुछ knowledge नहीं है मैंने देखा है उनके fitness टेनर ज़्यादा warm-up करवाते है लगवग 20 minutes कभी-कभी 30 minutes तक ये भी बिल्कुल गलत है क्योंकि इससे आपका energy level down हो जाता है तो तो मैं ये नहीं कहा रहा हूँ कि warm-up करना नहीं चाहिए warm-up करना चाहिए warm-up 5-8 minutes या 10 minutes तक करना चाहिए ताकि आपके body warm हो सके warm-up करने से आपके injury वगड़ा कम होंगे बट ज्यादा warm-up से आपके energy खतम हो जाएंगे आप main workout नहीं कर पाएंगे और mind-muscle connection नहीं बन पाएगा तो दोस्तों इस चीज़ को आप जरूर ध्यान में रखिए इन सब so-called trainer के चक्र में आप मत पढ़िए अजकाल कितने सारे gym खुल चुके है जिसमें कुछ लगए है जो 2-3 माने तक gym करते है और आपना gym open कर लेते हैं तो इन सब so-called trainer के चक्र में आप मत पढ़िए क्योंकि वो लोग आपके body को बनाने के बज़े बिग्यार देंगे अब इस वीडियो को forward, share, like और comment करने से काम नहीं चनेगा उसका कोई फाइदा भी नहीं हो बैतान में उतरना पढ़ेगा If we all come together, if we all join our hands we can still make a difference अगर आप में से किसी को भी समाज की रत्ती भर परवाया फिक्र है Just give me a drink